हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है चेतन और आज मैं आपको बताऊंगा कि कैसे Computer का इन्वेंशन एक Revolution साबित हुआ है। दोस्तों, अगर हम Computer की सिंपल डेफिनेशन की बात करें तो वह कुछ ऐसी हो सकती है, a computer is a machine that stores and manipulates data. दोस्तों, Computer का इन्वेंशन केवल कैलकुलेशन और डाटा के स्टोरेज, रिस्टोरेशन और डेवलपमेंट के लिए हुआ था, लेकिन आज Computer का मल्टीपर्पज़ यूज़ होता है, जैसे ऑफिस के कामों के लिए, बिजनेस वर्क्स के लिए, editing, software programming, internet based projects आदि। कई कामों के लिए आज Computer का मुख्य रूप से इस्तेमाल किया जाता है। हज़ारों साल पहले जब इंसान को भाषा का भी ज्ञान नहीं था, उसी मनुष्य ने 19वीं शताब्दी में Computer नामक डिवाइस बनाकर यह साबित कर दिया कि इंसान कुछ भी कर सकता है अगर उसे अपने काम के प्रति श्रद्धा व सच्ची लगन हो तो। दोस्तों, जैसा कि हम देखते हैं कि आजकल कंप्यूटर्स का मिसयूज़ भी काफ़ी होता है, जैसे hacking, email frauds, internet frauds आदि, जिससे समाज में भय की स्थिति बढ़ रही है, जो कि गलत है। इन्हें रोक हम हज़ारों साइबर क्राइम्स को होने से रोक सकते हैं। चलिए अब मैं आपको Computer से जुड़े कुछ बेसिक्स बताता हूँ। Computer सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस को इस्तेमाल करता है, जिन्हें हम प्रोग्राम कहते हैं, जो कि अर्थमेटिक और लॉजिकल ऑपरेशंस को परफॉर्म करते हैं। Computer कंपोनेंट्स दो प्रकार के होते हैं, हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर। हार्डवेयर इलेक्ट्रॉनिक पार्ट से मिलकर बना होता है, जैसे कीबोर्ड, मॉनिटर, माउस आदि, जबकि सॉफ्टवेयर निर्देशों एवं डाटा से मिलकर बने होते हैं, जैसे प्रोग्राम्स। शुरुआती कंप्यूटर्स काफ़ी ज़्यादा बड़े और भारी भरकम होते थे और काफ़ी ज़्यादा महंगे, धीमे और कम मेमोरी वाले होते थे। लेकिन 1970 के दशक के मध्य में पर्सनल कंप्यूटर्स यानी पीसी इन्वेंट हुए, जिन्होंने टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में एक नया कीर्तिमान स्थापित किया और आज तक इनका डेवलपमेंट हो रहा है। दोस्तों, computer word English word compute से लिया गया है, जिसका मतलब है टू कंप्यूट। ब्लेस पास्कल वह पहले व्यक्ति थे जिन्होंने सन 1642 में पहला मैकेनिकल कैलकुलेटर बनाया, जिसका नाम था पास्कलीन। इसी के साथ चार्ल्स बेबेज वह पहले व्यक्ति थे जिन्होंने 1822 में पहला मैकेनिकल Computer बनाया, जिसका नाम था डिफरेंस इंजन। लेकिन उसका साइज एक रूम जितना बड़ा था और वह लोगोरिथम टेबल्स को कंप्यूट करने का काम करता था। लेकिन इसके बाद 1830 में उन्होंने अपनी दूसरी मशीन बनाई, जिसका नाम था एनालिटिकल इंजन, और यह डिवाइस एक घर जितना बड़ा था और छह स्टीम इंजन द्वारा चलाया जाता था, जिसे प्रोग्राम्ड भी किया जा सकता था। इसके पहले कि इस पर चल रहा काम पूरा होता, उनका निधन हो गया। और पहली computer programmer lady Ada Augusta थी, जो कि फेमस पोएट लॉर्ड बायरन की पुत्री और चार्ल्स बेबेज की स्टूडेंट थी। हरमन होलेरिथ ने सन 1880 में automatically functional electronic tabulating machine बनाई, जो कि पंच कार्ड की मदद से चलती थी, जिसका नाम था होलेरिथ डेस्क, जो कि उन्होंने यूएस सेंसस ब्यूरो के लिए बनाया था, जो कि सफल रहा। आगे चलकर उन्होंने अपनी खुद की कंपनी बनाई, जिसका नाम था द टेबुलेटिंग मशीन कंपनी। 1924 में इसका नाम इंटरनेशनल बिजनेस मशीन्स हो गया, जिसका नाम आज आईबीएम के नाम से मशहूर है। उन्नीस सौ सैंतीस में हॉवर्ड एकिन ने सबसे पहला मैकेनिकल कंप्यूटर बनाया, जिसका नाम था मार्क वन। जेपी इकार्ट और जॉन मॉशले ने सन 1946 में world's first electronic computer ENIAC one बनाया, जिसकी फुल फॉर्म है electronic numerical integrator and computer, जिसमें इलेक्ट्रॉनिक वाल्व और vacuum tube as a computer switch इस्तेमाल होता था। जॉन वैन न्यूमान ने एडवैक को सन उन्नीस सौ इक्यावन में इन्वेंट किया, जिसकी फुल फॉर्म थी इलेक्ट्रॉनिक डिस्क्रीट वेरिएबल कंप्यूटर। और माउस, जो कि एक hand held computer pointing device है, जिसको डगलस एंगलबर्ट ने सन उन्नीस में स्टैनफोर्ड रिसर्च इंस्टीट्यूट में इन्वेंट किया था। दोस्तों, आज जो हम कंप्यूटर्स का इस्तेमाल करते हैं वह फोर्थ जनरेशन कंप्यूटर्स हैं, जो कि 1971 के दशक से अब तक इस्तेमाल हो रहे हैं और जिनमें largely integrated circuit main electronic components के रूप में इस्तेमाल होते हैं। लेकिन आने वाले फिफ्थ जनरेशन कंप्यूटर्स में ऑप्टिकल फाइबर्स और artificial intelligence main electronic components होंगे। दोस्तों, ऑप्टिकल फाइबर्स वह कॉइल्ड स्ट्रक्चर्स होती हैं जो कि कम्युनिकेशन सिस्टम्स में काम आती हैं और टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन के सिद्धांत पर काम करती है। अब तक पांच प्रकार के कंप्यूटर्स आ चुके हैं: micro computer, mini computer, main frame computer, super computer और क्वांटम कंप्यूटर। दोस्तों, क्वांटम कंप्यूटर्स का डेवलपमेंट एक फाइनल स्टेज है। हो सकता है क्वांटम कंप्यूटर्स ह्यूमन ब्रेन से भी ज़्यादा एडवांस्ड हों। इन क्वांटम कंप्यूटर्स में क्यूबिट का इस्तेमाल होगा बाइनरी बिट्स की जगह पर। अब हम जानते हैं कि भारत में कौन-कौन से सुपर कंप्यूटर्स का निर्माण हुआ है। इंडिया में डेवलप्ड सुपर कंप्यूटर्स यह हैं: फ्लो सॉल्वर, पेस, परम दस हज़ार, chip sixteen, multi micro, mash. ऐसी और भी वीडियोस देखने के लिए प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।